नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं फाइनेंशियल एक्सप्रेस में पब्लिश एडिटोरियल, जिसका शीर्षक है this is about politics not farmer rights पर। यह संपादकीय जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय कृषि एवं उससे संबंधित मुद्दे के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है, परंतु शुरुआत करने से पूर्व आपसे थोड़ी बातचीत हो जाए कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19(1) ए के अंतर्गत विचार एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार सभी को प्राप्त है। हां, उसके साथ युक्ति युक्त निर्बंधन का प्रावधान भी शामिल है, जिसका उद्देश्य लोक व्यवस्था, सदाचार सहित अन्य का उचित प्रबंधन करना है। मतलब यह कि आप इसका पालन करते हुए अपने विचारों को रख सकते हैं। ऐसा कम ही होता है कि किसी घटना या स्थिति पर कोई विचार सार्वभौमिक रूप से सत्य हो। हां, कम या ज्यादा सही हो सकता है, और अगर ऐसे विचार हमारे विचार के विपरीत हों तो इसका मतलब यह नहीं है कि विचार देने वाला व्यक्ति अंधभक्त या चमचा है। सही लोकतंत्र वह है जिसमें सबको सुनने एवं बोलने की स्वतंत्रता हो, ना कि केवल बोलने की। और पीड़ित कोई भी हो सकता है, चाहे वह किसी धर्म से संबंधित हो, किसी जाति से संबंधित हो या किसी वर्ग से संबंधित हो। यहां पर मैं यह बात इसलिए कर रहा हूं क्योंकि इस संपादकीय का जो आधार है वह है कृषक विरोध प्रदर्शन के औचित्य पर प्रश्न चिन्ह लगाना। अब हमें यह पता है कि वर्तमान में कृषक विरोध प्रदर्शन चल रहा है। अब संपादकीय यह बात कहता है कि यह कृषक विरोध प्रदर्शन थोड़ा अलग है, क्योंकि पहले का कृषक विरोध प्रदर्शन जो दिल्ली में आयोजित किया जाता था वह एक या दो दिन ही चलता था, और कृषकों की मांग जो होती थी वह या तो ऋण माफी से संबंधित होती थी या उपज के उचित मूल्य से। परंतु वर्तमान कृषक प्रदर्शन कब तक चलेगा इसकी कोई अवधि निश्चित नहीं है, और इसमें शामिल जो प्रदर्शनकारी हैं उसमें ज्यादातर पंजाब और हरियाणा के किसान हैं। पंजाब हरियाणा के किसान देश के समृद्ध किसान होते हैं, और प्रदर्शन करने वाले इन किसानों की अगर मांग पर हम गौर करें तो मांग यह है कि नए कृषि कानून को वापस ले लिया जाए, जिसमें एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केट कमेटी के द्वारा संचालित मंडी के बाहर कृषकों को और व्यापारियों को उपज को खरीदने और बेचने की स्वतंत्रता दी गई है। वहीं agriculture produce market committee act के अंतर्गत जो यह प्रावधान है कि राज्य के एक निश्चित भौगोलिक सीमा के भीतर ही कृषक और व्यापारी अनाजों की खरीद बिक्री कर सकते हैं, तो नए कृषि कानून में राज्य सीमा संबंधी इस पाबंदी को हटा दिया गया है। और किसानों की दूसरी मांग है न्यूनतम समर्थन मूल्य को कानूनी रूप देने की। अब हम बात करते हैं मिनिमम सपोर्ट प्राइस या न्यूनतम समर्थन मूल्य की।
तो केंद्र सरकार के द्वारा किसानों को फसल मौसम मतलब रबी या खरीफ से पूर्व फसल के एक निश्चित कीमत देने का आश्वासन दिया जाता है और यह निश्चित आश्वासन ही न्यूनतम समर्थन मूल्य कहलाता है, जिसका उद्देश्य होता है किसानों को बाजार जोखिम से सुरक्षा दिलाना। वह किस तरह? तो वह इस प्रकार से कि अगर अधिशेष उत्पादन हो जाता है तो उस अधिशेष उत्पादन की स्थिति में संबंधित फसल की पूर्ति उसकी मांग की तुलना में ज्यादा हो जाती है, तो इस स्थिति में संबंधित फसल की बाजार कीमत कम हो जाती है। बाजार कीमत के कम होने से किसानों को घाटा होने की भी संभावना होती है, तो फिर एमएसपी के द्वारा किसानों को इस घाटे के जोखिम से बचाया जाता है। और दूसरा उद्देश्य है कि देश में अन्न की उपलब्धता को बनाए रखना, ताकि पीडीएस पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम या सार्वजनिक वितरण प्रणाली का सुचारू संचालन संभव हो सके। अभी एमएसपी को लागू करना सरकार की राजनीतिक बाध्यता है, ना कि कानूनी बाध्यता। और एमएसपी आधारित असीमित भंडारण से संबंधित कानून जब आज भी मौजूद नहीं है तो यह एकदम अस्पष्ट है कि यह आज एक मुद्दा कैसे बना, क्योंकि 23 फसलों से संबंधित जो एमएसपी की घोषणा सरकार के द्वारा की जाती है तो फिर इसका झुकाव या लाभ पंजाब जैसे राज्यों को ही क्यों मिलता है। और यह भी बात कि केवल गेहूं और चावल तक ही एमएसपी सीमित क्यों है? क्यों? इसलिए क्योंकि गेहूं और चावल का उत्पादन पंजाब जैसे राज्यों के द्वारा किया जाता है। अगर ऐसा नहीं है तो फिर इसका विस्तार सभी फसलों तक हो, परंतु इसके मार्ग में एक बाधा है, वह बाधा है बजट की। मतलब यह कि बजट इसकी अनुमति नहीं देता है। तो फिर एक कार्य और भी किया जा सकता है, वह यह कि फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के द्वारा एमएसपी से संबंधित जो असीमित भंडारण किया जाता है तो क्यों ना इसके खर्च को सभी राज्यों में बराबर विभाजित किया जाए। और विभाजन करने का आधार प्रत्येक राज्य की जनसंख्या या प्रत्येक राज्य के द्वारा जो उत्पादित फसल है उसकी मात्रा को बना दिया जाए। यहां यह बात इसलिए कही जा रही है क्योंकि पंजाब में कुल गेहूं उत्पादन का 70% और कुल चावल उत्पादन का 85% सरकार के द्वारा खरीदी जाती है। और उत्तर प्रदेश, जहां पर कि पंजाब की तुलना में दो गुने गेहूं का उत्पादन किया जाता है, वहां गेहूं के कुल उत्पादन का मात्र 10% और चावल के कुल उत्पादन का मात्र 24% सरकार के द्वारा खरीदी जाती है। अब जरा एक नजर आप इस चित्र पर लें कि 2020-21 में खरीफ के मौसम में सरकार के द्वारा जो अनाजों की खरीद की गई है उसका सर्वाधिक हिस्सा किस राज्य का है? 69 या किसका है? पंजाब का। और हरियाणा का कितना है? 25। और जो बाकी है वह उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु और उत्तराखंड राज्यों का है।
और भारत में अगर अनाजों के बाजार मूल्य की बात करें तो यह एमएसपी की तुलना में 20 से 50 प्रतिशत कम है। तो इस आंकड़े के अनुसार पंजाब और हरियाणा के कृषक लगभग बाजार जोखिम से सुरक्षित हैं। यह सच है कि भारत को खाद्य आत्मनिर्भर बनाने में पंजाब और हरियाणा की भूमिका अत्यंत ही महत्वपूर्ण है हरित क्रांति की अवधि में। और हरित क्रांति की इसी अवधि में सरकार के द्वारा सड़क निर्माण और सिंचाई नेटवर्क पर व्यापक रूप से खर्च किया गया और इसी खर्च के कारण पंजाब में बेहतर सड़क और बेहतर सिंचाई नेटवर्क मौजूद है और इसके कारण कृषक के बाजार जोखिम काफी हद तक कम हो गए हैं। वह कैसे? तो वह इस प्रकार से कि बेहतर सड़क के कारण उपज की पहुंच मंडी तक आसान हो गई है। बेहतर सिंचाई नेटवर्क के कारण किसानों की वर्षा पर निर्भरता काफी कम हो गई है और इसकी पुष्टि आंकड़ों से भी होती है। जैसे अगर पंजाब की बात करें तो पंजाब के कुल क्षेत्र का 98.5% सिंचित क्षेत्र है, जबकि संपूर्ण भारत के कुल क्षेत्र का 46.5% ही सिंचित क्षेत्र है और सिंचाई का यह भार राज्य सरकार उठाती है। इससे किसानों की कृषि लागत में भी कमी आती है। पंजाब के कृषकों को उर्वरक और विद्युत सब्सिडी भी मिलती है, जिसकी लागत तेरह हजार करोड़ रुपए प्रतिवर्ष है। इसके अलावा फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया द्वारा चावल और गेहूं की खरीद से प्राप्त लाभ और केंद्र सरकार द्वारा ऋण पर जो ब्याज राहत दी जाती है उससे प्राप्त लाभ भी अतिरिक्त लाभ है। परंतु इससे संबंधित मुद्दे हैं। वह क्या मुद्दा है? मुद्दा यह है कि पंजाब में अत्यधिक सिंचाई और अत्यधिक उर्वरक प्रयोग के कारण मिट्टी की उर्वरता काफी प्रभावित हुई है। और यह बात कही जाती है कि अगर इतना ही खर्च उत्तर प्रदेश, बिहार और पश्चिम बंगाल जैसे राज्यों पर की जाए तो ना केवल इन राज्यों की अर्थव्यवस्था में सुधार होगा, बल्कि भारत में जो जल उपभोग किया जाता है उस जल उपभोग में भी कमी आएगी। वह इसलिए क्योंकि चावल गेहूं के समान उपज पर उत्तर प्रदेश, बिहार और पश्चिम बंगाल जैसे राज्य हैं तो इन राज्यों द्वारा पंजाब की तुलना में कम जल का प्रयोग किया जाता है। अब एक तथ्य पर ध्यान देना अत्यंत आवश्यक है, वह यह कि अगर एमएसपी आधारित खरीद जारी भी रहती है तो पंजाब को भविष्य में इससे कोई मदद नहीं मिलेगी। उसका क्या कारण है? इसका कारण है पंजाब के जीडीपी में कृषि का घटता योगदान। इसे हम इस बॉक्स की सहायता से समझ सकते हैं, जिसका शीर्षक है जीडीपी में कृषि योगदान प्रति वर्ष के आधार पर। इस बॉक्स में तीन अवधियों को शामिल किया गया है। कुल जीडीपी में कृषि योगदान में एक पंजाब राज्य को रखा गया है, वहीं संपूर्ण भारत को भी रखा गया है। देखिए, पहली अवधि की बात करते हैं। 1971-72 से उन्नीस सौ पचासी छियासी की अवधि में पंजाब के जीडीपी में कृषि क्षेत्र का योगदान था 5.7 परसेंट, जबकि इसी अवधि में भारत की जीडीपी में कृषि का योगदान था 2.3 परसेंट का। जबकि दूसरी अवधि जो है उन्नीस सौ छियासी सतासी से 2004-5, तो पंजाब और भारत दोनों के जीडीपी में कृषि का योगदान हम क्या देख रहे हैं, वह समान है। जबकि तीसरी अवधि जो 2004-5 से अब तक की है, तो इसमें हम क्या देख रहे हैं कि पंजाब के जीडीपी में कृषि क्षेत्र का योगदान है 1.9 परसेंट, जबकि संपूर्ण भारत के जीडीपी में कृषि क्षेत्र का योगदान कितना है, 3.5 परसेंट। तो आखिर इसका क्या कारण है? इसका कारण यह है, गेहूं और चावल की एमएसपी बढ़ सकती है। कब? तब बढ़ सकती है जबकि वैश्विक कीमत गेहूं और चावल की बढ़े, परंतु गेहूं और चावल की एमएसपी वैश्विक कीमत से ज्यादा है और अब अन्य फसलों सहित पशुपालन अधिक लाभ दे रहे हैं, जबकि पंजाब के किसान अभी भी गेहूं और चावल के उत्पादन तक ही सीमित हैं। यहां इस तथ्य को भी ध्यान में रखने की आवश्यकता है कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस कहीं ना कहीं वायु प्रदूषण को भी बढ़ा रहा है। वह कैसे? तो एमएसपी के कारण किसान चावल एवं गेहूं की खेती पर ज्यादा बल देते हैं और सिंचाई नेटवर्क के कारण पंजाब के किसानों की निर्भरता वर्षा पर कम है। इस कारण बुआई की अवधि आगे खिसक जाती है, मतलब खरीफ से संबंधित अंतिम कृषि क्रियाकलाप एवं रबी से संबंधित शुरुआती कृषि क्रियाकलाप के बीच का अंतर कम हो जाता है। इससे खेतों में खड़ी पराली को हटाने का पर्याप्त समय किसानों को नहीं मिल पाता और पराली को नष्ट करने के लिए हैप्पी सीडर जैसी मशीन खरीदने के प्रति किसान उदासीनता दिखा रहे हैं, जबकि राज्य द्वारा इस मशीन को खरीदने के लिए किसानों को ऋण भी उपलब्ध कराया जा रहा है। तो अंत में किसान उन परालियों में आग लगा देते हैं। अगर निष्कर्ष की बात की जाए तो हमें यह पता है कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस पर पुनर्विचार का सुझाव समय समय पर कई समितियों एवं आर्थिक विशेषज्ञों द्वारा दिए गए हैं और शायद उन्हीं सुझावों पर अमल करते हुए केंद्र सरकार के द्वारा नई कृषि नीति लाई गई। परंतु यह भी सच है कि सरकार ने इससे पहले इन कृषि नीतियों से संबंधित विधेयक पर व्यापक चर्चा नहीं की, जो किसानों के भीतर इन कृषि नीतियों को लेकर गलतफहमी का कारण हो सकता है। तो सरकार को चाहिए कि कृषि नीति से संबंधित जिस किसी भी प्रकार की दुविधा को दूर करने की मांग किसानों के द्वारा की जा रही है, तो सरकार उस दुविधा को दूर करे। और एक रोचक बात यहां पर यह है कि भारत में कृषि एक लाभदायक पेशा नहीं है, परंतु भारत में अमीर किसान भी मौजूद हैं जिनकी संख्या कुल कृषकों की 14% है और इनकी पहुंच न केवल ज्यादातर एमएसपी तक है बल्कि सब्सिडाइज उर्वरक एवं अन्य कृषि सहायता तक भी है और इनकी पहुंच एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केट कमेटी द्वारा संचालित मंडियों में जो कार्टेल बनाया जाता है वहां तक भी इनकी पहुंच है। तो बात यह है कि यह अमीर किसान केवल किसान ही नहीं है बल्कि यह फसल व्यापारी भी हैं, जबकि छियासी प्रतिशत छोटे एवं सीमांत किसान हैं जो सही रूप में कृषि दुष्चक्र का सामना कर रहे हैं और इसी कृषि दुष्चक्र के कारण ये छोटे एवं सीमांत किसान आर्थिक रूप से पिछड़े हुए हैं। परंतु दुर्भाग्यपूर्ण बात यह है कि आजादी के 70 वर्ष के बाद भी देश में वास्तविक मुद्दों को लेकर राजनीतिक प्रतिबद्धता और राजनीतिक उत्तरदायित्व की कमी है। क्योंकि हमें यह बात नहीं भूलनी चाहिए कि 2013 ईस्वी में ही जब केंद्र में वर्तमान केंद्र सरकार के दल से भिन्न दल की सरकार थी, तब कुछ राज्यों द्वारा किसानों को एपीएमसी मंडी से बाहर अनाज बेचने की अनुमति दी गई थी। आज वही दल इसका विरोध कर रहा है। हमें यह बात भी नहीं भूलनी चाहिए थी कि तत्कालीन सरकार के समय जब तेल के मूल्य में वृद्धि हो रही थी, तब उस समय की विपक्षी दल के द्वारा खुलकर आलोचना की गई और जब खुद की सरकार के समय तेल के मूल्य में वृद्धि हुई, तब इस दल ने निराधार तर्क को सामने रखा। भारतीय राजनीतिक दलों का यह व्यवहार इसलिए है क्योंकि आज भी कर्तव्यनिष्ठ नागरिकों की कमी है। यह बात बुरी लग सकती है, परंतु यह सत्य है। ज्यादातर नागरिकों का विचार, खासकर राजनीतिक, इस बात पर निर्भर करता है कि वह किस जाति या धर्म से संबंधित हैं। यही कारण है कि देश में नागरिक कम और राजनीतिक कार्यकर्ता ज्यादा हैं। पूर्वाग्रह से ग्रसित भारतीय जनमानस की नब्ज को भारतीय राजनीतिक पार्टियां अच्छे से जानती है, इसलिए हमारे यहां 70 वर्षों से विभिन्न मुद्दे यथावत बने हुए हैं, क्योंकि इससे संबंधित जो भी प्रदर्शन या विरोध हुए हैं और जब भी हुए हैं, इसका उद्देश्य समाधान नहीं रहा है, बल्कि राजनीतिक स्वार्थ को सिद्ध करना है। तो इस प्रकार हमने आज के संपादकीय में वर्तमान कृषक विरोध के औचित्य पर चर्चा की। आज के प्रश्न, भारत में न्यूनतम समर्थन मूल्य बाजार मूल्य से होता है। चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए ज्यादा, ऑप्शन बी कम, ऑप्शन सी बराबर, ऑप्शन डी परिस्थिति पर निर्भर करता है। और ये रहा दूसरा प्रश्न। प्रश्न है कि क्या आप इस बात से सहमत हैं कि कृषि एवं कृषक आर्थिक कम और राजनीतिक मुद्दे ज्यादा हैं? अपने मत को तर्क के साथ प्रस्तुत करें। इसके साथ ही इस वीडियो को विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.